तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल Study With Vishal में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, Himachal forest guard 2021 की जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है। इसमें कुल पद जो है 311 है और योग्यता जो है बारहवीं पास मांगी गई है। तो दोस्तों, जो भी आपको दिखाई दे रहा है वो जो है इस वीडियो में जो है पूरा डिस्कस किया जाएगा। उम्र सीमा भी आपकी जो है डिस्कस की जाएगी कि आपको जो है कितनी एज वाले जो है फॉर्म भर सकते हैं। इस वीडियो में जो है सारी डिटेल्स में जो है जानकारी हम आपको देंगे। तो दोस्तों, अगर आप जो है पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और फॉरेस्ट गार्ड या एचपी पुलिस के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इससे मैं इस चैनल पर जो है फॉरेस्ट गार्ड और एचपी पुलिस से रिलेटेड जो है वीडियोज़ जो है आती हैं। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जो आपका सबसे पहले होगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं आप, फॉर्म भरने के आ, जस्ट बाद आपको, ठीक है, फॉर्म भरने के बाद आपका सबसे पहले फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। उसमें आपको बता देता हूँ कि आपको जो है क्या-क्या करना होता है उसमें। तो सबसे पहले जो है हंड्रेड मीटर रेस जो है करवाई जाती है। तो इसमें जो है समय दे रखा होता है। मेल्स के लिए जो है यहाँ पे चौदह सेकंड दे रखे होते हैं। अगर चौदह सेकंड के बाद कोई आता है तो उसको जो है आउट कर दिया जाता है। और फीमेल के लिए जो है सेवनटीन सेकंड है, याद रखिएगा। आप अपनी जो है प्रिपरेशन फिजिकल की अभी से कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और 800 मीटर रेस के लिए जो है आपको दो मिनट पैंतालीस सेकंड जो है दिए दिए जाते हैं और चार मिनट पंद्रह सेकंड जो है गर्ल्स के लिए दिए जाते हैं 800 मीटर के, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट हमारे पास जो आता है वो आता है हाई जंप। तो दोस्तों, हाई जंप जो होता है उसको जो है आपको एक पॉइंट पच्चीस मीटर जो आपको दिया जाता है बॉयज़ के लिए, और वन मीटर होता है लड़कियों के लिए, ठीक है दोस्तों। और लॉन्ग जंप की बात करें तो चार मीटर जो है लड़कों के लिए है और तीन मीटर जो है लड़कियों के लिए है। दोस्तों, आप जो है इसके अकॉर्डिंग जो है अपनी तैयारी करते रहें अभी से, तभी आप जो है फिजिकल इसका जो है निकाल सकते हैं। अब दोस्तों हाइट की बात कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हाइट की जो है अनरिजर्व और रिजर्व में जो है अलग-अलग रहती है, ठीक है दोस्तों। तो मेल की जो रहती है हाइट वो रहती है 165 अनरिजर्व, ठीक है, जैसे जनरल वगैरह हो गए उनके लिए, ठीक है। और फीमेल वालों की रहती है 150 सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। और रिजर्व वाले जो होते हैं एस सी एस, ठीक है, जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो उनके लिए जो है 160 सेंटीमीटर है हाइट, और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो है 145 सेंटीमीटर है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं, अपनी हाइट जो है चेक कर सकते हैं। और चेस्ट जो आपकी होती है वो अनरिजर्व के लिए जो है बॉयज़ के लिए 79 है और 74 है लड़कियों के लिए, और 75 बॉयज़ रिजर्व और 70 सेंटीमीटर जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। और एक्सपेंड करके आपकी जो है यहाँ पे जो है दे रखी है नीचे, ठीक है, एक्सपेंड करके यानी कि जब आप फुलाते हैं अपनी छाती तो जो उसको जो एक्सपेंशन होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ से आप पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन है सभी में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसका जो रिटर्न एग्जाम होता है, ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका रिटर्न एग्जाम होगा, उसका जो है कौन-कौन से टॉपिक्स जो है आते हैं। तो उसमें दोस्तों general knowledge, reasoning and aptitude, English language, general science, quantitative skills, current affairs and social studies etcetera, ठीक है। 85 मार्क्स का जो आपका एग्जाम होता है और 75 मिनट्स आपको जो है दिए जाते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो बाकी डिटेल में जो है इसकी जो भी इसका जो रिटर्न होता है उसके ऊपर जो है वीडियो जो है अलग से आएगा। और दोस्तों आपको जो है डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए होंगे फॉर्म फिलअप करने के लिए वो भी आपको जो है ज़रूर बताया जाएगा। अब इसकी उम्र सीमा के बारे में जो है बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसकी एज लिमिट जो रहती है वो 18 से 30 वर्ष रहती है जनरल वालों के लिए। बाकी जो भी रिजर्व कैटेगरी होती है उनके लिए जो है एज रिलैक्सेशन एज रिलैक्सेशन जो है उनके लिए अलग से रहता है। दोस्तों जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तब वहाँ पे जो है आप अपना जब डेट ऑफ बर्थ डालते हैं तो वो ऑटोमेटिक ही जो है अब वहाँ पे जो है उठा लेता है उसको, ठीक है। अगर कोई एलिजिबल नहीं है तो वहाँ पे जो है फॉर्म जो है आगे प्रोसीड नहीं होता है। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, यहाँ पे जो है himachal forest guard और पुलिस से रिलेटेड जो भी कोई न्यू अपडेट होती है और जो भी इससे रिलेटेड जो वीडियोज़ आती हैं वो इस चैनल पर आती हैं दोस्तों, तो चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको जो है ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ जो है मिलती रहें और नेक्स्ट वीडियो के लिए जो है अपडेट रहें, जो है कंटिन्यू रहें, ठीक है दोस्तों। चैनल को जो है चेक करते रहें। तो दोस्तों चलते हैं, अभी आपसे विदा लेते हैं दोस्तों। तो अगर किसी का कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, आपको जो है जरूर उसका जो है रिप्लाई दिया जाएगा। वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।